संसद में अपने उपर हुए रामायन कटाक्ष को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी पर पलटवार करते हुए कॉंग्रेस संसद रेनुका चौधरी ने कहा है हसने पर कोई जीस्टी नहीं लगा है और उन्हें हसने के लिए किसी की अनुमती की जरूरत नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि उनके खिलाफ मोधी के टिपणी महिलाव के प्रती उनकी मानसिक्ता दर्शाती है पूर्व केंद्रिय मंत्री ने कहा कि उनकी हसी पर मोधी की टिपणी के बाद उन्हें देशवर से महिलाओं से अपार समर्थन मिला है उन्होंने यहां समादाताव से कहा कि मैं पांच बार की सांसद हूँ और प्रधान मंत्री मुझे नकारात्मक पात्र के समानांतर बताते हैं लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि महिलाएं बदल गई है और उन्हें मालूम है कि अपने लिए कैसे बोले ये महिलाओ के प्रती उनक के लिए मुझे किसी के इजाज़त की जरूरत नहीं है। रेणुका ने कहा, मेरे पिता ने मुझे लड़की के रूप में नहीं बालखी इस तेश के नागरिक के रूप में परवरिश की है। देश और विदेश की हर तरह की न्.' न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले